हाई गाईज दिस इस साक्षी और विल्कम बैक तो माई चैनल और आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसा हेर ओयल शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके हेर की ग्रोथ बहुत जादा अच्छी हो जाएगी और जो हेर फॉल होने लगा है इची स्केल्फ हो गया है या हेर लेटिड आपकी कोई भी प्रॉबलम है यह सारी की सारी हेर प्रॉबलम को खतम कर देगा और आपके बालों को re-grow करने में help करेगा आपके जो cells damage हो गए हैं उनको फिर से ठीक करेगा और आपके hair growth को increase करेगा जितनी भी मैंने आप लोग के साथ hair related home remedies share की है वो तो काम करेंगी ही लेकिन आपको जल्दी result चाहिए होता है तो उसके लिए आज मैं आप लोग के लिए एक oil लेकर आई हूँ तो वो है nature shore का hair growth oil ये especially hair growth के लिए ही है जितनी में मैं home remedies बताती हूँ उसमें आप लोग कुछते हैं कि ये कहां से मिलेगा वो कहां से मिलेगा हमारे हाँ available नहीं होगा या फिर हम castor oil की जगा कुछ और लगा सकते हैं क्या हर एक चीज का replacement नहीं होता है और हर जगा पर हर चीज available नहीं होती है तो ऐसे ही मैं आज आप लोग के लिए especially hair growth के लिए hair oil लेकर आई हूँ ये है nature shore का hair oil और मैं आप लोग को बता दूँ कि जितनी भी products मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ या फिर जितनी भी home remedies आप लोग के साथ शेयर करती हूँ वो मैं पहले खुद पर try करती हूँ खुद पर apply करती हूँ मुझे अच्छी लगती है तो मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ और ये मुझे काफी ज़ादा अच्छा लगा मैं आप लोग को बता देती हूँ इस oil के बारे में ये especially hair growth के लिए ही बनाये गया है और ये आपकी hair growth को बढ़ाएगा आपकी hair loss को कम करेगा जो hair fall होने लगा है baldness हो गया यानि कि गंजपन अगर आपको हो गया है ये उसको भी हटाएगा खतम करेगा आपके dandruff को खतम करेगा lies की problem है itchy scalp की problem है flaky scalp की problem है यानि कि dryness अगर आपके बालो में रहती है तो उसको भी remove करेगा उसको भी हटाएगा और अगर आपके white hair आने लगे हैं आपकी age से पहले ही उसको भी खतम करने में आपकी help करेगा split ends की problem को भी खतम करेगा आप लोग split ends के लिए बहुत जादा भूशते हैं तो split ends को भी ये वाला oil खतम करने में आपकी help करेगा और जो ultra violet rays होती है ये बहुत ही important है मुझे इसमें जो सबसे अच्छी बात लगी वो ये ही लगी कि जो ultra violet rays होती है उससे protect करेगा यानि कि जो धूप की किरने होती है हमारे बालों में direct पढ़ती है और हमारे बाल डैड हो जाते हैं, damage हो जाते हैं, freezy हो जाते हैं, dry हो जाते हैं कोई भी problem नहीं होगी है, ये herbal है, इसमें कोई भी ऐसा chemical नहीं मिला हुआ है अब मैं आपको उताई क्यों कि इसमें क्या-क्या मिला हुआ है इसमें मिला हुआ है नील ब्रिंगादी, ब्रिंगराज यानि केशराज, महा मोही यानि के धतूरा, तिल यानि के सैसमी और त्रिफला जो हमारे hair growth को बढ़ाने में, boost करने में help करता है हमारे जो cells damage हो गए हैं, वहाँ पर blood circulation आना कम हो गया है जिसकी वज़े से हमें hair fall होता है, या फिर हमारे hair की growth कम हो जाती है ये उन सारी चीजों को increase करता है और हमारे बालों की growth फिर से करना start कर देता है और मैं जितने भी products या फिर remedy आप लोग के साथ share करती हूँ आपको उसका result भी जरूर दिखाती हूँ अपने face पर और अपने hair पर तो आप देख सकते हो के इसका result कैसा है मेरे hair पर shine दिख रही होगी आपको और मेरे को कोई भी dryness वाली problem नहीं आई और काफी soft भी लग रहे हैं, कोई भी ऐसी problem नहीं है कि भी dry हो गए हैं, ये वाला oil यूज़ करने के बाद नहीं मुझे काफी अच्छा लगा ये वाला hair oil, इसलिए मैं आप लोग के साथ share कर रहे हूँ ये oil आप online purchase कर सकते हैं, link मैंने description में दिया हुआ है इसकी website का भी, अगर आप nature sure से लेना चाते हैं, तो वहाँ से ले सकते हैं या फिर आप amazon से लेना चाते हैं, तो आप amazon से भी ले सकते हैं दोनों के link मैंने description में दिये हुए हैं अब मैं आपको बता दू इसका price इसका price है 339 रुपीज और जो इसकी quantity है, वो है 110 ml आप इसको जरूर करकर देखें, आपको रोज नहीं लगाना है, आप week में twice यानि के हफते में दो बार लगा सकते हैं इसमें थोड़ी से smell है, तो या तो अगर आप ओवरनाइट रख सकते हैं, तो best है अगर आप इसको ओवरनाइट रखते हैं, तो या फिर आप इसको नहाने से दो घंटा पहले लगा सकते हैं और अच्छे से massage कर सकते हैं, और इसको दो घंटे के लिए छोड़ दे उसके बाद आप normal अपना जो shampoo और conditioner यूज करते हैं, वो यूज कर ले और आपको natural way में dry करना है, यानि कि आपको blow dryer या फिर कोई भी heat use नहीं करनी है आपको natural तरीके से अपने hair को dry करना है, सुखाना है, तो आपको इसका result बहुत जल्दी दिखाई देना है, start हो जाएगा और मैं आपको बता दूँ कि यह Indian brand है, इंडियन को ध्यान में रखते हुए, इन्होंने सारे के सारे अपने products बनाए है, मुझे नेचर शौर से काफी सारे products receive हुए है, यह आप देख सकते हैं और मैं एक एक करके सबके reviews आप लोगों के साथ share करूँगी, जो products मुझे अच्छे लगेंगे सबसे जादा, उनके reviews मैं आपके साथ पहले share करूँगी एक्चुली मुझे काफी जादा पसंदा है इनके products और अच्छे भी लगे, paraben free है, sulfid free है, यानि chemical free है, जो हमारे skin और hair के लिए काफी जादा अच्छे होते हैं तो आईए अभी देख लेते हैं इसका review कि हमें कैसे लगाना है, किस तरह से लगाना है bottle की packaging मैंने आप लोगों को दिखा दी है, काफी अच्छी bottle है, travel friendly है, आप इसको easily कहीं पर भी ले जा सकते हैं, इसमें से कुछ भी leak नहीं होगा और हमें जो apply करना है वो अपनी roots पर करना है और अच्छे से massage करनी है, 5-10 minute के लिए और उसके बाद अपनी length पर लगाना बिलकुल भी न बोले क्योंकि ये आपके split ends को भी cure करेगा, यानि कि उनको भी ठीक करेगा, तो उसके लिए आपको अपनी hair length पर लगाना इसको इसके लिए मैं ये वाला oil लेकर आई हूँ, आप लोग के साथ मैंने शेयर किया है, और जाने से पहले अपनी जिस subscriber का नाम आज मैं लेने वाली हूँ, उनका नाम है Pooja Sonkar, तो shout out to you Pooja, और आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो like करे, share करे, comment करे, चैनल को subscribe ज़रूर क वीडियो देखने के लिए, notification bell भी जरूर प्रेस करें, and always take care of yourself, bye